कि शायद अगर घर में शौचालय होता तो कल जो रेप हुआ वो रेप नहीं होता, क्योंकि जो रेप का कारण बना वो शौच बना। सुबह या शाम में वहाँ जो भी पूरा मोहल्ला है, जिसको एक तरह से चमार टोली, रविदास टोली कहा जाता है, वो पूरा जो एरिया है वो उन वहाँ की जो महिलाएं हैं उनका कहना है कि किसी घर में शौचालय नहीं है। आपके पास नंबर नहीं है?
नहीं है।
कोई घर में है जो उनके पास नंबर है?
है, लेकिन छोटका बेटा है, कोर्ट में है।
हम लोग अभी भुसौला में हैं जो फुलवारी विधानसभा अंतर्गत आता है। हम यहाँ इसलिए हैं और हमारे सामने जो आप घर देख रहे हैं ये यहाँ के मुखिया का है, जो नविता देवी हैं, जो जीत करके आई हैं। हम यहाँ इनसे इसलिए आए हैं कि आपको हमने बताया, हमारी पहली स्टोरी जब आपने देखी होगी तो उसमें हमने बताया था कि शौच नहीं होने के कारण, यानी शौचालय नहीं होने के कारण दो बच्चियों का रेप हो जाता है, बलात्कार हो जाता है। और जब हम उनके घर पे ग्राउंड रियलिटी चेक करने पहुंचते हैं तो हमने उनके घर में देखा कि उनके घर में छोटा सा टब है और शौच के लिए कोई स्थान नहीं है। लेकिन घर घर में शौच बनाने का काम जो है वो मुखिया को है, प्रखंड स्तर पर जो ब्लॉक पदाधिकारी हैं उनका है। लेकिन हम यहाँ पहुँचे हैं और हम ये जानने की कोशिश कर रहे थे कि क्या जो मुखिया हैं यहाँ के, क्या उन्होंने अपने तरफ से क्या एक तरह का सर्वेक्षण किया था कि किस घर में शौचालय है या किस घर में शौचालय नहीं है। हम शौचालय पे इसलिए बात को फोकस डाल रहे हैं कि शायद अगर घर में शौचालय होता तो कल जो रेप हुआ वो रेप नहीं होता, क्योंकि जो रेप का कारण बना वो शौच बना। सुबह या शाम में वहाँ जो भी पूरा मोहल्ला है, जिसको एक तरह से चमार टोली, रविदास टोली कहा जाता है, वो पूरा जो एरिया है वो उन वहाँ की जो महिलाएं हैं उनका कहना है कि किसी घर में शौचालय नहीं है। और वो जो गांव है, कुर्जी गांव है, वहाँ की जो मुखिया हैं वो नविता देवी हैं, उन्हीं के घर पे हैं हम लोग। और हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर वो हैं कि नहीं, लेकिन हम पहले ही जानने की कोशिश कर चुके हैं। लेकिन इन्होंने कहा कि जो मुखिया हैं वो शादी में गई हैं और शादी जो है शादी अटेंड करने गई हैं, इसलिए यहाँ पे उपस्थित नहीं है। ना उनके हस्बैंड उपस्थित हैं और ना मुखिया जो महिला है वो उपस्थित है। आप कहिएगा कि सही बात है, आप इत्तेफाक के साथ गए, कोई जान नहीं रहा था कि आप जाइएगा ही या नहीं जाइएगा। लेकिन हमारा सवाल बनता है कि जब हमने इनसे नंबर मांगा कि क्या उनका नंबर है, क्या हम उनसे बात कर सकते हैं, तो जो घर वाले हैं उनका कहना है कि हमारे पास नंबर भी नहीं है। तो ये एक तरह का सवाल ज़रूर उठेगा कि जिस चुनाव में आप लोगों से वादा करते हैं कि हम उनके सुख दुख और उनका जो मिनिमम जो सुविधा है, शौच है, पानी है या जो भी सुविधा है वो हम प्रोवाइड करेंगे, लेकिन आप उसमें भी जो है कंप्लीट रूप से जो है कर नहीं पाते हैं। और जब हम आपसे मिलने आते हैं तो आपका तर्क रहता है कि मेरे पास नंबर नहीं है। हम आपको बता दें कि भारत सरकार शौचालय के लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस है, लेकिन जो प्रखंड स्तर के लेवल के जो अधिकारी हैं या जो उनको काम मिला है देखने के लिए, वो शायद इस मामले को ठीक से कर नहीं पाते हैं। और ये आ, माता जी हैं। माता जी थोड़ा गेट खोलिए। हाँ, पानी हम पियेंगे। हम कह रहे हैं कि आप की बहू और बेटा दोनों शादी में गए हुए हैं,
हाँ, शादी में गए हुए हैं।
तो अगर घर पे कोई आपातकाल स्थिति आ जाए तो आप फ़ोन पे बताइएगा ना उनको कि हाँ नंबर तो होना चाहिए।
ठीक है, लमर हमारा बाल बच्चा सब पढ़ल लिखल है ना, छोटका लड़का उसी के पास रहता है बुआ, हम पढ़ल लिखल नहीं है।
हम्म। अच्छा, आप पढ़े लिखे नहीं, आपके पास नंबर नहीं है?
नहीं। नहीं है।
कोई घर में है जो उनके पास नंबर है?
है, लेकिन छोटका बेटा है, कोर्ट में है वो।
अच्छा, कोर्ट में है।
हाँ।
ठीक है, तो इनका कहना है कि हमारे छोटे बेटे के पास जो है आ, मोबाइल नंबर है, लेकिन हम आपको कह दें कि अगर आप मुखिया हैं तो पहला आपका दायित्व ये होना चाहिए कि आपका नंबर जो है, जो आपके क्षेत्र के लोग हैं उनके पास होना ही चाहिए, क्योंकि आप प्रतिनिधित्व करते हैं, प्रतिनिधि हैं, तो प्रतिनिधि का ये काम है कि आप अपने लोगों की समस्या को निपटारा करें। और निपटारा तभी होगा जब आपसे कम्युनिकेशन रहेगा, यानी आप जब तक उनसे संचार नहीं कीजिएगा, जनसंचार नहीं होगा, तब तक जो है आप अपनी उनकी समस्या को दूर नहीं कर सकते हैं। मामला फुलवाड़ी थाना अंतर्गत था। यहाँ आने का काम इसलिए हुआ क्योंकि शौचालय बनाने का काम या शौचालय का देख रेख का काम या यहाँ पे क्या असुविधा है, उसके लिए लोकतंत्र में सबसे छोटी इकाई पंचायत को बनाया गया है। पंचायत के मुखिया का यह दायित्व है कि आप जो है, जो लोग हैं, जिसकी जो कमी है, सरकार की तरफ से जो योजनाएं हैं उसको आपको पूरा करने का धर्म भी है और इसलिए आपको चुना जाता है। बहरहाल हम इनसे फिर से संपर्क करने का कोशिश ज़रूर करेंगे, हो सके दो दिन बाद भी हम आए, लेकिन हम इनसे संपर्क ज़रूर करेंगे, क्योंकि अगर उस मोहल्ले में अगर शायद शौचालय बन जाएगा तो कल से कोई महिला जो है वो शौच करने के लिए बाहर नहीं जाएंगी और उनका बलात्कार नहीं होगा। Janta Junction आप देख रहे थे, सनी हमारा नाम है।